नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और केबी परिवार में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम इंडियन इकोनॉमी के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाक्रम को कवर करने वाले हैं, जिसका नाम है पंचवर्षीय योजनाएं, that means five year plans. अब अगर हम बात करते हैं इस टॉपिक की, तो अगर आपने पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों का अवलोकन किया होगा, आप चाहे किसी भी प्रकार की परीक्षा की तैयारी कर रहे हो यूपीएससी को छोड़ करके, तो आप कह सकते हैं कि पंचवर्षीय योजनाओं से अक्सर आपकी परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलते हैं। मुख्य रूप से पंचवर्षीय योजनाओं से जो हमें सवाल देखने को मिलता है उसमें यही पूछा जाता है किसी संगठन के बारे में, किसी घटना के बारे में, किसी योजना के बारे में आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा कि यह संगठन, यह योजना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान शुरू हुई थी, और आपको वहां पे उत्तर बताना होता है। तो इसी क्रम में अगर हम बात करते हैं इस टॉपिक की, तो यह काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और अभी दो तीन दिनों पहले जब हम लोगों ने अर्थशास्त्र के प्रश्नों को डिस्कस किया था, जिसमें हम लोगों ने 75 प्रश्नों को डिस्कस किया था, उसमें भी आपने देखा था कि दो और तीन प्रश्न ऐसे थे, दो से तीन प्रश्न ऐसे थे जिनमें डायरेक्टली इसी टॉपिक से सवाल पूछ लिया गया था। तो इसीलिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। इससे पहले कि मेरे सारे इकोनॉमी के वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से आप देख सकते हैं। अदरवाइज आपको टेलीग्राम का लिंक ऊपर मिल जाए, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप सारी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करें, वीडियो नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक करें। साथ ही साथ आप यह भी बताएं कि आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है। और मैं एक ज़रूरी बात अगर आपसे कहूं तो मैं हर बार अपने वीडियो पे यही देखता हूं कि डिसलाइक की संख्या कितनी है, और उसके बाद में मैं जाता हूं कमेंट बॉक्स में और वहां पर देखता हूं कि डिसलाइक अगर किसी ने किया है तो क्यों किया है, और मैं कोशिश करता हूं कि हर वीडियो में उस प्रॉब्लम को दूर कर सकूं। तो इसीलिए आप लोग एक आलोचक के बाद वीडियो को जरूर देखा करें। चलिए अब हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं, बहुत ज़्यादा बातें हो गई। तो हम बात करेंगे पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। जैसा आपको पता होगा कि 15 अगस्त 1947 को हमारा जो भारत था वह आज़ाद हुआ था, 15 अगस्त 1947 को। और जब उस समय भारत हमारा आज़ाद हुआ तो भारत में गरीबी, अशिक्षा, बेरोजगार, ये इस प्रकार की बहुत सारी समस्याएं थी। सबसे बड़ी समस्या तो उस समय थी भुखमरी की, यानी कि हमारे देश में खाने के लिए अन्न तक नहीं था। तो उसी लिए हमारे देश में आज़ादी के बाद में एक आयोग का गठन किया गया जिसका नाम था योजना आयोग, और इसे यह जिम्मेदारी दी गई कि आप भारत के विकास के लिए, भारत के डेवलपमेंट के लिए आप योजनाएं बनाएंगे और उन योजनाओं को लागू किया जाएगा जिसके माध्यम से भारत का विकास हो सके। तो इसी क्रम में हम लोग सबसे पहले जानेंगे प्लानिंग कमीशन यानी कि योजना आयोग के बारे में।
अगर हम बात करते हैं योजना आयोग की, तो 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था। उसके जो पदेन अध्यक्ष थे उस समय उनका नाम था प्रधानमंत्री। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं योजना आयोग की, तो आपको पता होगा कि 1 जनवरी 2015 से जो वर्तमान में एनडीए की गवर्नमेंट है उसके द्वारा योजना आयोग को समाप्त करके उसके स्थान पर भारत सरकार ने एक नए थिंक टैंक का गठन किया जिसका नाम है नीति आयोग। तो नीति आयोग के बारे में हम लोग किसी वीडियो में फिर से डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम लोग अभी बात करेंगे योजना आयोग के बारे में। तो भारत का प्रधानमंत्री इसका पदेन अध्यक्ष था और यह एक सलाहकारी और गैर संवैधानिक निकाय निकाय थी। सलाहकारी का मतलब क्या है कि ये हमारी केंद्र सरकार को देगी सलाह, यानी कि योजनाओं के बारे में, और गैर संवैधानिक का मतलब है कि इसके बारे में हमारे संविधान में कोई प्रोविजन यानी कि उपबंध नहीं है। तो ये चीजें भी आपको याद रखनी है। अब हम बात करते हैं कि पर्पस क्या था इसको स्टेब्लिश करने का, इसको स्थापित करने का। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि योजना आयोग का मुख्य रूप से काम ही यही था कि भारत के विकास के लिए पंचवर्षीय योजनाओं का यह निर्माण करें। तो इस प्रकार से कुल हमारे भारत में पंद्रह पंचवर्षीय योजनाएं चली थीं और उसके बाद में बीच-बीच में ही सात एक वर्षीय योजनाएं भी चली थीं। तो उनके बारे में भी हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है, केवल इतना ध्यान रखना है कि सात एक वर्षीय योजनाएं चली थीं। अब एक आयोग का गठन कर दिया गया जिसको जिम्मेदारी दे दी गई कि भैया आप योजनाओं को बनाएंगे, लेकिन इसके बाद में एक और परिषद का गठन किया गया जिसका नाम है राष्ट्रीय विकास परिषद, यानी कि नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल एनडीसी का गठन किया गया। और अगर हम बात करते हैं एनडीसी के बारे में, तो यह भी हमारी एक गैर संवैधानिक निकाय थी, यानी कि संविधान में इसके बारे में भी कोई प्रोविजन नहीं था। इसके अलावा इसका उद्देश्य था कि योजना आयोग जो भी योजनाओं को बनाएगा उस पर आखिरी जो अनुमोदन होगा वह देगी राष्ट्रीय विकास परिषद, यानी कि जो आखिरी अपनी संतुति देगी वह राष्ट्रीय विकास परिषद देगी। उसके बाद में ही योजना आयोग के द्वारा बनाई गई योजनाओं को लागू किया जाएगा। साथ ही साथ योजनाएं जब लागू हो जाएंगी तो समय-समय पर राष्ट्रीय विकास परिषद उनकी जांच भी करेगा कि ये जो योजनाएं हैं वह कितनी बेहतर तरीके से इंप्लीमेंट हो पाई हैं। तो ये सारी जिम्मेदारी दी गई राष्ट्रीय विकास परिषद को। स्थापना इसकी हुई थी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को और इसका भी जो पदेन अध्यक्ष था वह हमारा प्रधानमंत्री ही था। कौन था? प्रधानमंत्री ही था। तो चलिए अब यहाँ तक हमने डिस्कस कर लिया। अब हम आगे चलते हैं और एक एक करके सारी पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में बात करेंगे। तो हम बात करते हैं पहली पंचवर्षीय योजना की। इसकी समयावधि है 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से 31 मार्च उन्नीस सौ छप्पन तक। हेराल्ड डोमार मॉडल पर यह आधारित था। परीक्षाओं में आपसे पूछा जाता है कि हेराल्ड डोमर मॉडल पर कौन सी योजना आधारित थी या पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो यहाँ पर उत्तर आपका होगा हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी हमारी प्रथम पंचवर्षीय योजना। उद्देश्य की बात करते हैं तो ज़ाहिर सी बात थी कि उस समय हमारे देश में कमी थी खाने की खाने की लाले पड़ गए थे। तो इसीलिए मुख्य रूप से इसका उद्देश्य था कि खाद्य संकट का समाधान किया जाए, यानी कि कृषि विकास किया जाए। साथ ही साथ सिंचाई व जल विद्युत उत्पादन पर भी ज़ोर दिया गया। तो इसीलिए बहुत सारी परियोजनाएँ उस समय आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि भाखड़ा नांगल, दामोदर घाटी, उसके अलावा हीराकुंड, इस प्रकार की जितनी भी बहुउद्देशीय परियोजनाएँ थी, ये हमारी पहली पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी। अगर हम बात करते हैं ग्रोथ रेट की वृद्धि दर की, तो उस समय लक्ष्य रखा गया था 2.1 प्रतिशत का, और जो हमें प्राप्ति हुई थी वह था 3.6 प्रतिशत, थ्री पॉइंट सिक्स प्रतिशत की हमें प्राप्ति हुई थी। तो ये हमने पहले के बारे में बात की। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं द्वितीय पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना का समय काल था 1 अप्रैल 1956 से 31 मार्च 1961 तक। महालनोबिस मॉडल पर यह परियोजना आधारित थी। यह जो हमारी योजना थी यह महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। अगर हम बात करते हैं कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था, तो आपने देखा कि कृषि पर जोर दिया गया था। कृषि के बाद में जब थोड़े से खाने के लिए चीजें उपलब्ध होने लगी तो उसके बाद में जो कच्चा माल था उसके लिए जरूरत थी उद्योगों की। तो इसीलिए मुख्य रूप से इसमें जोर दिया गया हमारे औद्योगिक विकास पर, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पर। साथ ही साथ हमारे यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट के जो अवसर हैं, अपॉर्चुनिटी हैं, उनमें वृद्धि की जाए और ऊर्जा के क्षेत्र में भी फोकस किया गया। तो इसीलिए इसके बाद में आपको भिलाई स्टील प्लांट जो कि रूस की सहायता से लगाया गया, दुर्गापुर स्टील प्लांट जो कि ब्रिटेन की सहायता से लगाया गया, राउरकेला स्टील प्लांट जो कि पश्चिम जर्मनी की सहायता से लगाया गया, और इसके अलावा 1956 में एलआईसी यानी कि life insurance corporation of India, जिसे हम लोग भारतीय जीवन बीमा निगम भी कहते हैं, इसकी भी शुरुआत की गई थी। वृद्धि दर इसमें टारगेट जो रखा गया था वह हमारा था 4.5 प्रतिशत, लेकिन प्राप्ति हमें हुई थी 4.2 प्रतिशत की, यानी कि 0.3 प्रतिशत का यहाँ पर हमें लॉस हुआ था जो हमने टारगेट रखा था। आगे अब हम लोग चलते हैं, बात करते हैं तृतीय पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो बात करें अगर हम तृतीय पंचवर्षीय योजना के बारे में, तो शुरुआत इसकी की गई थी 1 अप्रैल 1961 को और समाप्ति इसकी हुई थी 31 मार्च उन्नीस को। ध्यान रखिएगा, इसमें कुछ समय तक हमारे प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उसके बाद में प्रधानमंत्री हो गए थे लाल बहादुर शास्त्री। तो यह जो पंचवर्षीय योजना थी यह हमारी आधारित थी चक्रवर्ती, महालनोबिस व सैंडी, इन लोगों के विचारों पर या मॉडल पर कह सकते हैं आधारित थी। उद्देश्य इसमें क्या रखा गया था? इसमें मुख्य रूप से उद्देश्य था कि जो खाद्यान्न उत्पादन है अब उसमें आत्मनिर्भरता लाई जाए, यानी कि भारत किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना रहे। साथ ही साथ उद्योगों और निर्यात के लिए कृषि उत्पादन पर बल दिया गया, मतलब कि खाने की आवश्यकता तो पूरी ही हो, साथ ही साथ उद्योगों के लिए यानी कि कच्चा माल हो और निर्यात, यानी कि अब हम इतना उपजाएं कि हम बाहर के देशों में भी इसको भेज सकें, ये लक्ष्य रखा गया। इसके साथ साथ अवसर की समानता और आर्थिक समानताओं पर भी बल दिया गया था। वृद्धि दर की अगर हम बात करते हैं तो ग्रोथ रेट का लक्ष्य इसमें था, टारगेट हमारा था 5.6 प्रतिशत, और अगर हम बात करते हैं प्राप्ति यानी कि अचीवमेंट हमें हुआ था 2.8 प्रतिशत। तो कह सकते हैं कि तृतीय पंचवर्षीय योजना काफी हद तक बहुत ज्यादा असफल रही थी। इसके पीछे का कारण क्या था? महत्वपूर्ण कुछ घटनाएं हुई थी, जैसे कि उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन का युद्ध हुआ था, 1965 में भारत पाक का युद्ध हुआ था, उसके अलावा 1965 में हरित क्रांति हमारे यहाँ पर शुरू की गई थी, हालांकि ये कारण नहीं था, और इसके अलावा उन्नीस सौ छियासठ में सूखा पड़ा था हमारे यहाँ पर बहुत ही भयंकर। तो ये सारे कारण थे जिससे हमारी तृतीय पंचवर्षीय योजना काफ़ी ज़्यादा सफल नहीं हो पाई थी। अब इसके बाद में आता है योजना अवकाश। अब देखिए यहाँ पर आपको पंचवर्षीय योजनाओं को याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी? अगर आपने योजना अवकाश को याद कर लिया तो आपको पंचवर्षीय योजनाओं को याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जो योजना अवकाश था उन्नीस सौ छियासठ से लेकर के उन्नीस सौ उनहत्तर तक था, दूसरा उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ अस्सी तक था और तीसरा उन्नीस सौ नब्बे से उन्नीस सौ बानवे था, और इन्हीं के बीच में सात एक वर्षीय योजनाएं चलाई गई थी। तो आपको क्या याद रखना है? योजना अवकाशों को, पंचवर्षीय योजनाओं को नहीं, योजना अवकाशों को। और जितनी भी हमारी योजनाएं हैं वह एक अप्रैल से शुरू होती हैं और 31 मार्च को समाप्त होती हैं, और यही हमारा होता है वित्त वर्ष, यानी कि फाइनेंशियल ईयर भी होता है। तो आपको क्या याद रखना है मुख्य रूप से? उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर प्रथम अवकाश, उन्नीस सौ उन्यासी से अस्सी द्वितीय और उन्नीस सौ नब्बे से बानवे ये हमारा तृतीय अवकाश था। तो यहाँ पर तीन सालों के अवकाश के बाद हमारी चौथी पंचवर्षीय योजना आई उन्नीस सौ उनहत्तर में, और यह चली थी कब? इकतीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर तक। तो योजना आयोग के जो अध्यक्ष थे उनका नाम था डी आर गाडगिल द्वारा, अध्यक्ष नहीं उपाध्यक्ष थे, योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे डी आर गाडगिल, और इन्हीं के द्वारा इसका जो प्रारूप है वह तैयार किया गया था चतुर्थ पंचवर्षीय योजना का, फोर्थ फाइव ईयर प्लान का। उद्देश्य इसमें क्या क्या था? इसका मुख्य रूप से उद्देश्य था कि स्टेबिलिटी के साथ में इकोनॉमिक डेवलपमेंट सुचारू रूप से किया जाए, यानी कि स्थिरता के साथ में आर्थिक विकास हो, साथ ही साथ आत्मनिर्भरता की प्राप्ति हो, यानी कि अब जो भारत की डिपेंडेंसी है किसी रूप में दूसरे देशों पर, उसको समाप्त किया जाए।
तो वृद्धि दर की बात करते हैं तो लक्ष्य यहाँ पर हमने रखा था 5.7 प्रतिशत का और जो हमने अचीव किया था वह था 3.4 प्रतिशत। तो यह भी काफ़ी हद तक सफल नहीं रही थी। महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में अगर बात करें हम तो इस समय उन्नीस सौ उनहत्तर में श्रीमती इंदिरा गांधी जी, जो कि हमारे भारत की पीएम थी, उनके द्वारा 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था और उन्नीस सौ उनहत्तर में ही इसरो की स्थापना भी की गई थी। और साथ ही साथ यहाँ पर एक बात आप ध्यान रखिएगा कि जो हमारी चौथी पंचवर्षीय योजना थी उसमें जो कृषि की वृद्धि दर थी, यानी कि एग्रीकल्चर जो ग्रोथ थी, वह सबसे ज़्यादा थी। तो ये आपको याद रखना है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। अगला हमारा है पंचम पंचवर्षीय योजना। तो इसकी शुरुआत हुई थी 1 अप्रैल 1974 से और यह चला था 31 मार्च उन्नीस तक। कब तक? 1 अप्रैल 1974 से 31 मार्च उन्नीस तक का इसका समयकाल था, लेकिन बीच में ये ठीक से नहीं चल पाया था। क्यों? अभी मैं आपको बताऊंगा। तो उद्देश्य इसका रखा गया था मुख्य रूप से आत्मनिर्भरता पर बल, जैसा कि मैंने आपको बताया, और गरीबी निवारण। गरीबी निवारण भी इसमें मुख्य रूप से लक्ष्य रखा गया था, क्योंकि हमारे यहाँ पर पॉवर्टी जो थी वह एक लाइन से काफी ज्यादा ऊपर चली गई थी। ग्रोथ रेट की बात करें तो वृद्धि दर इसमें टारगेट रखा गया था 4.5 प्रतिशत का और जो हमने अचीवमेंट किया था 4.5। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि यह काफी हद तक सफल रही थी। महत्वपूर्ण घटनाओं की बात करें तो इसी दौरान गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा और हमारे लोकतंत्र के ऊपर जो एक बहुत ही बदनुमा धब्बा लगा था 1975 में इमरजेंसी के कारण, जिसे हम लोग आपातकाल भी कहते हैं, वह भी इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी। अब यहाँ पर आता है अनवरत योजना, जिसे हम लोग कहते हैं रोलिंग प्लान। क्या है, आइए थोड़ा सा समझते हैं। देखिए, जब इमरजेंसी लगी तो उस दौरान काफी ज्यादा नेताओं को बंदी बना लिया गया था और बाद में इस घटना के बाद में हमारे देश में पीएम जो थी उस समय श्रीमती इंदिरा गांधी, उनका काफी ज्यादा विरोध होने लगा। बहुत सारे नेताओं के द्वारा आंदोलन चलाए गए। जेपी नारायण जो कि बिहार से थे, इन्होंने भी छात्रों के साथ में एक मूवमेंट की शुरुआत की, एक आंदोलन की शुरुआत की और धीरे-धीरे इनके पीछे पूरा देश इनके साथ आ गया। तो इसी तरह से बहुत सारे हमारे जो गैर कांग्रेसी दल से उन्होंने गठबंधन किया और 1977 में जाकर के जब पुनः चुनाव हुए तो मोरारजी देसाई उस समय पीएम बने। तो इन्होंने क्या किया कि इंदिरा गांधी की जो पंचवर्षीय योजना चल रही थी उसको समाप्त किया और मिर्डल के द्वारा पिछड़े देशों के लिए एक अनवरत योजना शुरू की गई थी, रोलिंग प्लान, इसको इन्होंने अप्लाई कर दिया था। हालांकि एक साल के बाद ही यह भी जो था वह समाप्त हो गया। तो समाप्त हुआ, उसके बाद में एक वर्ष का गैप आया था जिसके बारे में मैंने आपको बताया ही था, 1978 से 1980 के बीच में एक गैप था वहां पर, और उसके बाद में हमारी 1 अप्रैल 1980 से नई पंचवर्षीय योजना शुरू हुई, क्योंकि जो गठबंधन से सरकार बनी थी मोरारजी देसाई की, वह ज्यादा समय तक नहीं चल पाई थी और एक बार श्रीमती इंदिरा गांधी जी फिर से भारत की प्रधानमंत्री बन गई थी। तो आगत निर्गत मॉडल पर यह पूरी तरीके से आधारित था, यानी कि इनपुट आउटपुट मॉडल पर आधारित था। उद्देश्य इसका क्या था? इसका उद्देश्य था आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आत्मनिर्भरता, उसके अलावा आधुनिकीकरण, मॉडर्नाइजेशन और साथ ही साथ गरीबी निवारण, कि जो पॉवर्टी है हमारे यहाँ पर उसको दूर किया जाए। तो ये आज तक चला आ रहा है, ना तो गरीबी दूर हो रही है और ना ही गरीब दूर हो रहे हैं। भारत की इस समय हालत ऐसी है कि जो अमीर है वह और अमीर होता जा रहा है, जो गरीब है वह और गरीब होता जा रहा है। पिछले वर्ष आपने ऑक्सफैम की रिपोर्ट को देखा होगा। वृद्धि दर की बात करें तो इसमें लक्ष्य रखा गया था 5.2 प्रतिशत का और जो हमने अचीव किया था वह था 5.7 प्रतिशत, यानी कि कुल मिलाकर के छठी पंचवर्षीय योजना भी सफल रही थी। महत्वपूर्ण घटनाओं की बात करें तो गरीबी हटाओ का नारा इसी समय नहीं दिया गया था, ये तो पिछले वीडियो का है, सॉरी पिछले पंचवर्षीय योजना का है। उन्नीस सौ बयासी में नाबार्ड का गठन किया गया। नाबार्ड के बारे में मैंने आपको काफी पहले भी बता रखा है, नाबार्ड के बारे में, जो कि कृषि को वित्त मुहैया करवाती थी। और साथ ही साथ 1980 में छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण भी किया गया था, एक बार फिर से इंदिरा गांधी के द्वारा। आगे हम बात करते हैं सातवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो इसका टाइम पीरियड था उन्नीस सौ पचासी से 1990 तक। जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर यह आधारित थी, जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर यह आधारित थी। और अगर हम बात करते हैं इसके उद्देश्य की, तो मुख्य रूप से इसमें उद्देश्य था शिक्षा को, रोजगार को और स्वास्थ्य को इम्प्रूव किया जाए। और इसके अलावा जो हमारे देश की जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है उसमें भी अब कमी लाई जाए। वृद्धि दर इसमें रखी गई थी पाँच प्रतिशत का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन जो हमने अचीव किया वह था छह प्रतिशत, यानी कि यह भी जो सातवीं पंचवर्षीय योजना थी वह भी काफी हद तक सफल रही थी। महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में बात करें तो इसी समय पहली बार हमारे यहाँ पर गरीबी की माप की गई, यानी कि पॉवर्टी की माप के लिए लकड़वाल समिति का गठन किया गया। बाद में आगे चल के तेंदुलकर समिति का भी गठन किया गया था, आपको इसके बारे में पता होगा। और इसके अलावा जवाहर रोजगार योजना भी शुरू की गई, लोगों को जो बेरोजगारी है उसको दूर करने के लिए जवाहर रोजगार योजना भी शुरू की गई थी। तो ये हमने बात की सातवीं के बारे में। अब बात करते हैं आठवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो यहाँ पर भी दो साल का गैप रहा था 1990 से उन्नीस सौ बानवे तक, और फाइनली 1 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में आई हमारी आठवीं पंचवर्षीय योजना, जिसका समयकाल था उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक। और अब आपको याद रखना है कि आठवीं पंचवर्षीय योजना के बाद में सारी योजनाएं पांच-पांच सालों तक लगातार चलेंगी, अब इनके बीच में कोई गैप नहीं होगा।
तो उद्देश्य की अगर हम बात करते हैं तो मुख्य रूप से इसका उद्देश्य था रोजगार, आत्मनिर्भरता व आधुनिकीकरण पर इसमें जोर दिया गया था। वृद्धि दर की बात करें तो हमारा जो वृद्धि दर था लक्ष्य इसमें रखा गया था 5.6 प्रतिशत का और जो हमने प्राप्ति की वह था 6.8 प्रतिशत, छह दशमलव आठ प्रतिशत हमने प्राप्त किया था। आठवीं पंचवर्षीय योजना भी काफी हद तक सफल रही थी। महत्वपूर्ण घटनाओं की अगर हम बात करते हैं तो एलपीजी रिफॉर्म भी इसी दौरान हुए थे। आपको पता होगा कि उस समय हमारे देश में मंदी आ गई थी और मंदी के कारण ही 90 से बानवे का जो दौर था उसमें कोई भी फाइव ईयर प्लान नहीं आया था। एलपीजी का मतलब होता है लिबराइजेशन, पी का मतलब होता है प्राइवेटाइजेशन और जी का मतलब होता है ग्लोबलाइजेशन, यानी कि उदारता। उदारता का मतलब क्या हुआ कि अभी तक क्या था कि जो पूरी तरीके से हमारे यहाँ पर कंपनियां थी वो सरकारी थी और प्राइवेट कंपनियों पर भी पूरी तरीके से नियंत्रण किया गया था जो थोड़ी बहुत थी सरकार के द्वारा। तो इसीलिए यहाँ पर उदारता अपनाई गई, उनको भी काफ़ी सारे छूट दे गए, लाइसेंस राज को खत्म कर दिया गया। और इसके अलावा प्राइवेटाइजेशन का मतलब क्या था कि बहुत सारे सेक्टर अब प्राइवेटाइजेशन प्राइवेट हाथों में दे दिए गए। और इसके अलावा ग्लोबलाइजेशन यानी कि अब भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वह खोल दी गई थी और इसको लिंक कर दिया गया था विश्व की अर्थव्यवस्थाओं के साथ में। तो ये काफी महत्वपूर्ण सुधार था। अगर आप लोग चाहेंगे तो एलपीजी रिफॉर्म के ऊपर भी मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। और प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत की गई थी और उन्नीस सौ बानवे में सेबी का भी गठन किया गया था। जैसा कि हम लोगों ने बताया था कि सेबी 1990 में एक अध्यादेश जारी किया गया था, लेकिन बाद में इसे संवैध उन्नीस सौ बानवे में इसको परमानेंट एक संस्था बना दिया गया था। सेबी का मुख्य रूप से काम क्या होता है कि शेयर मार्केट पर अपना नियंत्रण करना और इसे रेगुलेट करना। अब हम बात करते हैं अगली पंचवर्षीय योजना की, जो कि हमारी है नौवीं पंचवर्षीय योजना। तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे से 31 मार्च 2002 तक चली थी नौवीं पंचवर्षीय योजना। मुख्य रूप से इसमें उद्देश्य था कि जीवन की गुणवत्ता में सुधार किया जाए, यानी कि पहली बार मानव विकास के ऊपर जोर दिया गया था। पंचायती राज सरकारी संस्थाओं को बढ़ावा दिया गया था। इसके अलावा न्यायपूर्ण वितरण व समानता पर भी बल दिया गया था। वृद्धि दर की बात करते हैं तो वृद्धि दर का लक्ष्य था 6.5 प्रतिशत और जो हमने अचीव किया था वह था 5.5 प्रतिशत, यानी कि बहुत ज़्यादा यह जो पंचवर्षीय योजना थी वह सफल नहीं हो पाई थी इसके टारगेट के अनुरूप। महत्वपूर्ण घटनाओं की बात करें तो इसी दौरान 1999 में कारगिल का युद्ध हुआ था। साथ ही साथ प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत पिछले में हुई थी और इसके अलावा 1999 में I R D A का गठन हुआ था। हाँ, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत इसी के दौरान की गई थी। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है।
नौवीं पंचवर्षीय योजना के बाद अब हम बात करेंगे दसवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो 1 अप्रैल 2002 से 31 मार्च 2007 तक चली थी हमारी दसवीं पंचवर्षीय योजना। इसका उद्देश्य क्या था, आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो इसमें जो एक बड़ा टारगेट रखा गया था उसके अंतर्गत अगले 10 वर्षों में जो हमारे देश में प्रति व्यक्ति आय थी, पर कैपिटा इनकम था, उसको दुगना करने का लक्ष्य रखा गया था। इसके अलावा जो दूरसंचार का क्षेत्र था, बिजली का क्षेत्र था, उसको भी अब निजी क्षेत्रों में दिया जाने लगा था। और इसके अलावा गरीबी व बेरोजगारी की समाप्ति पर जोर दिया गया, हालांकि वह आज तक समाप्त नहीं हो पाया है। तो वृद्धि दर की अगर हम बात करते हैं तो हमने लक्ष्य रखा था आठ प्रतिशत का और हमने अचीव किया था सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत। तो काफी हद तक दसवीं पंचवर्षीय योजना भी सफल रही थी। महत्वपूर्ण घटनाओं की अगर हम बात करते हैं तो 2006 में नरेगा, जिसे हम लोग मनरेगा भी कहते हैं, इसकी शुरुआत की गई और प्रधानमंत्री रोजगार योजना ये पीछे पीछे आ रहा है, तो ध्यान रखिएगा ये हमने शुरुआत की थी आठवीं में, ये बाकी में गलत है, इसको मैं पीडीएफ में करेक्ट कर दूंगा। क्षमा चाहूंगा कि यहाँ पर प्रधानमंत्री रोजगार योजना कई जगह पर प्रिंट हो गया है, तो इसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूं। अब हम बात करते हैं ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो इसका जो समय काल था 1 अप्रैल 2007 से 31 मार्च 2012 तक था। उद्देश्य की अगर हम बात करते हैं तो इसका उद्देश्य था विकास की तीव्रता से प्राप्त करना, विकास को तीव्रता से प्राप्त करना और इसके साथ साथ समावेशी विकास, इंक्लूसिव ग्रोथ। आज भी आप लोग सुनते होंगे, इंक्लूसिव ग्रोथ का मतलब होता है कि इस प्रकार से डेवलपमेंट किया जाए, इस प्रकार से विकास की क्रिया हो कि इससे सभी लोगों को लाभ हो, इससे सभी लोगों को लाभ हो और इसी को हम कहते हैं इंक्लूसिव ग्रोथ। तो वृद्धि दर का जो टारगेट था, लक्ष्य रखा गया था नौ प्रतिशत का और हमने अचीव किया था सेवन पॉइंट नाइन प्रतिशत। ध्यान रखिएगा अभी तक जितनी पंचवर्षीय योजना थी सबसे बड़ा लक्ष्य इसी में रखा गया था। अब हम बात करते हैं महत्वपूर्ण घटनाओं की। अगर तो कुछ घटनाएं हुई थी, जैसे कि राजीव गांधी आवास योजना की शुरुआत की गई थी, आम आदमी बीमा योजना शुरू की गई थी, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन की शुरुआत की गई थी और प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत की गई थी। तो ये सारे जो घटनाएं हैं वो हमारी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी। अब हम बात करते हैं आखिरी पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक हमारी यह आखिरी पंचवर्षीय योजना चली थी। हालांकि 2015 में जब प्लानिंग आयोग कमीशन को खत्म किया गया तो उस समय नीति आयोग ने योजना आयोग का स्थान ले लिया था। तो उद्देश्य इसका क्या क्या था? उद्देश्य सेम वही था जो हमने पिछले पंचवर्षीय योजना में थी कि विकास को तीव्रता से प्राप्त करना और साथ ही साथ समावेशी विकास यानी कि इंक्लूसिव ग्रोथ। महत्वपूर्ण घटनाएं क्या इसमें हुई थी? घटनाओं की बात करें तो 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर एक नए थिंक टैंक का गठन कर दिया गया जिसका नाम था नीति आयोग। नीति आयोग के बारे में हम आगे के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। कल हम लोग सुबह के समय मिट्टियों पर आधारित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, जितने भी प्रश्न हमारे पूछे गए हैं मिट्टियों पर आधारित। और शाम को जो वीडियो आएगा उस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत की प्राकृतिक वनस्पति के बारे में, यानी कि नेचुरल वेजिटेशन ऑफ इंडिया। तो आप लोग उन वीडियो को भी जरूर देखिएगा। साथ ही साथ अपना प्यार इसी तरीके से बनाए रखिएगा और अगर आपको लगता है कि वीडियो आपके अलावा अन्य लोगों की मदद कर सकती है तो आप इसे फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर सकते हैं। आपने समय दिया उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for listening. जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।